Modi के रूस से लौटते ही Zelenskyy ने दिया ऐसा बयान, बाइडो ट्रूडो हुए सर। Zelenskyy को यकीन, रूस यूक्रेन युद्ध को चुटकी में खत्म कर देंगे Modi. कट्टर दुश्मन पुतिन से Modi की दोस्ती के बाद भी Zelenskyy क्यों हुए Modi के मुरीद? रूस और यूक्रेन के बीच अगर कोई युद्ध रुकवा सकता है तो वो है भारत के प्रधानमंत्री Narendra Modi. ऐसा मैं नहीं कह रही हूं, बल्कि ये बयान आया है यूक्रेन के राष्ट्रपति Zelenskyy का, जिन्होंने PM Modi की जमकर तारीफ की है। Zelenskyy प्रधानमंत्री Narendra Modi की लीडरशिप के मुरीद हो गए हैं, जिसके बाद यूक्रेन के राष्ट्रपति Zelenskyy ने यह साफ तौर पर कहा कि PM Modi रूस यूक्रेन युद्ध को समाप्त कराने में एक बड़ी भूमिका निभा सकते हैं। Zelenskyy ने यह साफ तौर पर कहा कि इसमें कोई शक ही नहीं है कि PM Modi युद्ध चुटकी में खत्म करा सकते हैं। तो किस तरीके से PM Modi की लीडरशिप है, किस तरीके से एक लीडर के तौर पर PM Modi बढ़ते वक्त के साथ मजबूत हो रहे हैं और किस तरीके से अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर PM Modi की जो उपलब्धि है वो कहीं ना कहीं इस तरीके से देखने को मिलती है जब वर्ल्ड लीडर भी PM Modi को सराहते हैं और इस तरीके से कहते हैं कि रूस यूक्रेन युद्ध को अगर कोई खत्म करा सकता है तो वो हैं भारत के प्रधानमंत्री Narendra Modi. आपको मैं जानकारी दे दूं कि हाल ही में PM Modi ब्रिक्स शिखर समिट से वापस लौटे हैं। वो कजान गए थे रूस में और वहां पर वो पुतिन से उन्होंने मुलाकात की। युद्ध को लेकर भी उन्होंने साफ तौर पर कहा कि भारत युद्ध नहीं, भारत संवाद चाहता है, भारत कूटनीति चाहता है, भारत इस तरीके से आतंकवाद और युद्ध नहीं चाहता है। जिसके बाद अब यूक्रेन के जो राष्ट्रपति हैं Zelenskyy, उनका यह बयान सामने आया है। टाइम्स ऑफ India को उन्होंने बाकायदा इंटरव्यू दिया है जिसमें कई सवाल उनसे पूछे गए थे और इसी कड़ी में उन्होंने PM Modi की तारीफ करते हुए कहा कि PM Modi के प्रयास से वास्तव में युद्ध पर लगाम लग सकता है। इस युद्ध को खत्म कराने की कोशिश में PM Modi की बड़ी अहमियत है। बता दें कि PM Modi दुनिया के एकमात्र ऐसे राजनेता हैं जिन्होंने युद्ध के बीच रूस और यूक्रेन दोनों ही देशों का दौरा किया था। तो ऐसे में लगातार ये खबरें तो चलती रही हैं कि क्या PM Modi रूस और यूक्रेन के बीच जो युद्ध छिड़ा हुआ है उससे रुकवा देंगे।
क्या PM Modi ही एकमात्र ऐसे लीडर होंगे जो इन दोनों देशों के बीच जो युद्ध छिड़ा हुआ है उसमें सुलह करा सकते हैं? और अब कहीं ना कहीं उन देश के लीडर्स को भी ये भरोसा है कि अगर कोई इस युद्ध को खत्म करा सकता है तो वो सिर्फ और सिर्फ भारत के प्रधानमंत्री Narendra Modi ही हैं। क्योंकि जिस तरीके से भारत के प्रधानमंत्री Modi जो हैं वो राष्ट्रपति पुतिन के साथ जिस तरीके की मुलाकात करते हैं, जिस तरीके से दोनों नेताओं के बीच बातचीत होती है और ब्रिक्स समिट में भी जो PM Modi गए वहां पर द्विपक्षीय बातचीत पुतिन के साथ हुई और पुतिन ने जिस अंदाज में PM Modi से यह कहा था कि आपको ट्रांसलेटर की जरूरत नहीं है, क्योंकि दोनों देशों के बीच रिश्ते वैसे हैं कि आप समझ सकते हैं कि मैं क्या कहना चाहता हूं। तो इस तरीके का जब अगर आ, कह सकते हैं कि बॉन्डिंग दो देशों के आ, जो राष्ट्राध्यक्ष हैं अगर उनकी है, तो इस बात से अंदाजा लगाया जा सकता है कि इस युद्ध को लेकर भी लगातार जो PM Modi अपील कर रहे हैं रूस से भी और यूक्रेन से भी, क्या वो अपील जो है PM Modi की वो रंग लाएगी? ये कहीं ना कहीं उम्मीद यूक्रेन को भी है, ये उम्मीद रूस को भी है और ये उम्मीद पूरी दुनिया को है। लेकिन ये जो हो रहा है, यानी जो Zelenskyy बोल रहे हैं, उससे जाहिर तौर पर अमेरिका और कनाडा जैसे देशों को तकलीफ हो रही है, क्योंकि अमेरिका ही वो देश था जब यूक्रेन और रूस का युद्ध छिड़ा तो किस तरीके से यूरोपीय देशों को एकजुट किया गया रूस के खिलाफ, रूस को आर्थिक तौर पर जो है कमजोर करने की कोशिश की गई, रूस को अलग थलग करने की कोशिश की गई और अमेरिका ने इसमें अपना कहीं ना कहीं फायदा देखा। लेकिन आज जो है स्थिति बदल चुकी है। लगातार PM Modi न सिर्फ रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन से मुलाकात कर रहे हैं, वो रूस का दौरा कर रहे हैं, बल्कि हाल ही में तस्वीर हमने वो भी देखी थी जब PM Modi यूक्रेन गए थे, Zelenskyy से युद्ध के बीच ही मुलाकात की थी और उस वक्त तस्वीर वो भी देखी जब PM Modi वहां पर मौजूद थे तो रूस की ओर से कोई भी बमबारी वहां पर नहीं की गई थी। उतने वक्त के लिए एकदम युद्ध जो है वो रुक चुका था, क्योंकि प्रधानमंत्री भारत के यूक्रेन में उस वक्त मौजूद थे, Zelenskyy से मुलाकात कर रहे थे, वहां के हालातों का जायजा ले रहे थे। Zelenskyy को उन्होंने गले लगाया था, बड़े भावुक Zelenskyy भी नजर आए थे। PM Modi से एक उम्मीद उन्हें है, ये उम्मीद उस वक्त भी उनकी नजरों में नजर आई थी और आज भी वो इस इंटरव्यू में भी यही कह रहे हैं कि PM Modi बार बार युद्ध पर रोकने की बात तो कर रहे हैं, हर मंच से वो कहते हैं कि शांति भारत को चाहिए, भारत शांति के पक्ष में है, लेकिन इसमें PM Modi जो कहते हैं कि ये युद्ध रुकना चाहिए, लेकिन इसमें एक्शन जो है वो भारत को लेना चाहिए, ये भी हालांकि जो है यूक्रेन के राष्ट्रपति जो है Zelenskyy की तरफ से कहा गया है। तो कुल मिलाकर जो ब्रिक्स समिट हुई है उसमें PM Modi ने जिस तरीके से रूस का दौरा किया है, उसके बाद अब एक बार फिर से जो उम्मीद है यूक्रेन की वो भारत के प्रधानमंत्री Narendra Modi पर टिकी हुई है। लेकिन ऐसे में ये जो यूक्रेन के राष्ट्रपति का बयान है ये भारत के लिए बहुत आ, कह सकते हैं अचीवमेंट है एक तरीके की कि आ, दुनिया में जो दो देश आपस में भिड़ रहे हैं, जो युद्ध वहां पर छिड़ रहा है, उसके राष्ट्राध्यक्ष ये कह रहे हैं कि अगर इस युद्ध का कोई समाधान निकाल सकता है तो वो सिर्फ भारत के प्रधानमंत्री Narendra Modi हैं, क्योंकि जाहिर तौर पर उनकी लीडरशिप इस तरीके की रही है। ब्रिक्स समिट में सबने देखा कि किस तरीके से, चाहे वो रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन हो, फिर चाहे वो चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग हो, फिर चाहे वो यूएई के क्राउन प्रिंस हो, या फिर अन्य देश जो वहां पर गए थे उनके राष्ट्राध्यक्ष हो, वहां पर किस अंदाज में उनकी मुलाकात हुई, किस तरीके से चीन के साथ भी द्विपक्षीय बातचीत कर ली और उसके बाद जिस तरीके से चीन के साथ जो विवाद चल रहा था दरअसल लद्दाख सीमा पर, एलएसी पर, वो खत्म करने की तरफ एक कदम बढ़ाया, तो किस तरीके से वो विवाद खत्म किया और आज दोनों देशों की सेनाएं वहां से हट रही हैं। तो कहीं ना कहीं इस वजह से भी PM Modi जिस तरीके का नेतृत्व भारत का कर रहे हैं, जिस तरीके से वो कहीं ना कहीं मुद्दों का समाधान निकाल रहे हैं, जिस ढंग से वो चीजें कर रहे हैं, PM Modi ने साफ तौर पर कहा कि डबल स्टैंडर्ड्स बर्दाश्त नहीं होंगे, यानी आप एक ही बार में दो देशों की चीजें नहीं बोल सकते हैं। ये जाहिर तौर पर अमेरिका और कनाडा जैसे देशों को PM Modi की चेतावनी थी। साथ ही साथ चीन को भी कहीं ना कहीं समझा दिया था कि एक तरफा रहिएगा, इस तरीके से डबल स्टैंडर्ड्स भारत बर्दाश्त नहीं करेगा। तो कई चीजें PM Modi के जरिए इस ब्रिक्स समिट में ऐसी कही गई जिसका असर जो है वो अब कहीं ना कहीं दुनिया भर के देशों में देखने को मिला। और यही वजह है कि उसके बाद जब Zelenskyy का ये इंटरव्यू सामने आया है तो उसमें Zelenskyy ने कई बातें कही हैं। हालांकि पुतिन के वो कट्टर दुश्मन हैं, तो ऐसे में उन्होंने कहा कि ब्रिक्स ब्रिक्स समिट जो है इतनी सक्सेसफुल रही रही, पुतिन को एक तरीके से तमाम लीडर्स ने नकारा, इस तरीके की बातें उन्होंने कही। लेकिन भारत के प्रधानमंत्री को लेकर जो उन्होंने कहा, जिस तरीके से उन्होंने साफ तौर पर कहा कि भारत हमेशा शांति की बात करता आया है, तो अब शांति से ही युद्ध का हल निकल सकता है। तो ऐसे में Zelenskyy ने यह कहा कि एक्शन अब भारत को इस पूरे मामले पर लेना होगा, क्योंकि शांति की बात करना काफी नहीं है, ये Zelenskyy का मानना है। लेकिन PM Modi से एक उम्मीद है। उन्होंने कहा कि PM Modi एक बड़े देश के प्रधानमंत्री हैं, ऐसा देश केवल ये नहीं कह सकता कि हम युद्ध की समाप्ति में इंटरेस्ट रखते हैं, बल्कि युद्ध की समाप्ति को समाप्त करवाने में एक बड़ी भूमिका निभा सकते हैं। ये उम्मीद जो है वो प्रधानमंत्री Narendra Modi से Zelenskyy को है। तो बता दें कि रूस और यूक्रेन के बीच जो युद्ध छिड़ा हुआ है वो ढाई साल से भी ज्यादा का समय हो गया है। कई हजार लोग इस जंग में खत्म हो चुके हैं। तो ऐसे में उम्मीद अब सब भारत के प्रधानमंत्री Narendra Modi पर ही टिकी है। क्या वो Zelenskyy की बात पर अब गौर करेंगे और किस तरीके से इस युद्ध को रुकवाने में कोई बड़ी और अहम भूमिका PM Modi निभाने जा रहे हैं, इस पर भी कहीं ना कहीं सबकी निगाहें टिकी हुई है। आपको क्या लगता है, क्या आने वाले वक्त में रूस और यूक्रेन के बीच छिड़े युद्ध पर विराम जो है वो PM Modi की मध्यस्थता ही लगाएगी? इस पर अपनी राय जरूर साझा कीजिएगा। धन्यवाद।